चलिए स्टार्ट करते हैं बच्चा लोग, burning of metals in air. क्या इंपॉर्टेंट है इस बारे में देखिए, व्हाट इज बर्निंग। सबसे पहला चीज बर्निंग क्या होता है। जब हम लोग बात करते हैं यहाँ बर्निंग की, तो बर्निंग का मतलब होता है कि it is going to combine with what, with air, with oxygen. Okay, burning में हम लोग क्या करते हैं, जनरली हम लोग मेटल को लेते हैं और हम लोग कोई भी चीज बर्न कर सकते हो, वैसे हम लोग यहाँ पे मेटल की बात कर रहे हैं, मेटल को लेते हैं और हम लोग एयर में जो ऑक्सीजन है उससे रिएक्ट करते हैं। वी स्टार्ट, हम लोग कुछ ना कुछ हीट जरूर देते हैं स्टार्टिंग में, और फिर हमें मिलता है सम मेटल ऑक्साइड्स। और मेटल ऑक्साइड्स के अलावा अगर ये फ्यूल है, जनरली होता ही है, तो आपको कुछ ना कुछ एनर्जी भी मिल जाएगा एक्सोथर्मिक रिएक्शन अगर हुआ तो। ठीक है, मोस्टली एक्सोथर्मिक रिएक्शन होगा। फ्यूल को हम लोग जब बर्न करते हैं तो हमें क्या मिलता है, हमें मिलता है some compound product and some sort of energy. So burning of metals will give you metal oxide. This is the main primary compound. Okay, आगे बढ़ के हम लोग देखते हैं किस तरह के ऑक्साइड्स बनते हैं, कौन सा मेटल क्या ऑक्साइड बनाता है। ओके ओके, तो एल्यूमिनियम को अगर हम लोग अगर बर्न करेंगे तो जैसे हमें पता है कि मेटल को बर्न करने पे क्या मिलता है बच्चों लोग, ऑक्साइड। तो एल्यूमिनियम क्या मिलेगा, एल्यूमिनियम ऑक्साइड। कॉपर के साथ क्या मिलेगा, कॉपर ऑक्साइड, है ना। आयरन के साथ क्या मिलेगा, आयरन ऑक्साइड। तो ध्यान रखिएगा कि ये जो वैलेंसी है वो सेटिस्फाई होना चाहिए। याद रखिएगा एल्यूमिनियम का प्लस थ्री, ऑक्सीजन का माइनस टू, इसीलिए एल टू ओ थ्री बना। कॉपर का सी यू प्लस टू, ऑक्सीजन का माइनस टू, इसलिए सी यू ओ बना। आयरन मैक्सिमम स्टेट में रहेगा plus three, oxygen minus two, F E two O three बन जाएगा। नाउ जब हम लोग फ्लेम कलर की बात करते हैं तो हम लोग एक तरह से टेस्ट करते हैं। अगर कोई हाई टेम्परेचर फ्लेम होगा और इसमें अगर आप थोड़ा सा एल्यूमिनियम डाल दो, थोड़ा सा कॉपर का डाल दो पीस, हो, क्या कलर आता है? इन जनरल अगर आप देखोगे तो फ्लेम कलर एल्यूमिनियम का जो होता है दैट इज ब्राइट कलर होगा, व्हाइट ही फॉर्म होता है। ओके, कॉपर पहले बर्न नहीं करता, does not burn. Okay, starting में डज नॉट बर्न, सिर्फ ब्लैक कलर हो जाएगा। लेकिन हाई टेम्परेचर पे वो, हाई टेम्परेचर पे वो ग्रीन भी शो कर सकता है। ये याद रखिएगा, NCERT में इसके बारे में बात नहीं की गई, इवन आयरन के बारे में बात नहीं की गई। आयरन के बारे में अगर देखोगे तो it burns with a golden colour, ठीक है, गोल्डन येलो कलर का वो बर्न करेगा। Solubility of the product L two O three, ये तीनों ही इनसॉल्युबल होते हैं।
पानी में ये लोग इनसॉल्युबल होते हैं, ये भी इनसॉल्युबल, ये भी इनसॉल्युबल। ओके, हाइड्रोक्साइड्स या ऑक्साइड्स की बात करें, सॉल्युबिलिटी अगर किसकी होती है, सोडियम पोटेशियम, ग्रुप वन अगर आपने पढ़ा हुआ है मेटल में कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, पीरियोडिक टेबल में हम लोग पढ़ लेंगे। सोडियम पोटेशियम ये लोग सॉल्युबल होते हैं। अमोनियम तो ऑलरेडी आपको पता है कि ये आपका कोई हाइड्रोक्साइड बनाएगा तो वो आपका सॉल्युबल है, बट ये आपका क्या है, नॉन मेटल है, इसके बारे में हम लोग बात नहीं कर रहे। ओके ओके, तो अभी हम लोग देख लेते हैं कि यार रिएक्शंस कैसे लिखा जाता है। बहुत सिंपल है, दो चीजें होती हैं रिएक्शन में। पहला तो आपको करेक्टली रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट लिखना होता है, दूसरा चीज वो बैलेंस होना चाहिए। तो balancing is the last step, first step is writing the correct product. तो बहुत सिंपल है यार, मेटल उठाया, ऑक्सीजन लिया, रिएक्ट करके मेटल ऑक्साइड बना दिया। देख लेते हैं फटाफट, let us take some examples. फटाफट एग्जांपल लेते हैं। फॉर एग्जांपल हम लोगों ने लिया मान लीजिए zinc plus O two will give you Z N oxide, ठीक। Lead plus O two will give you lead oxide, और मान लो M G plus O two will give you M G O, और मान लीजिए यहां से हम लोगों ने और ले लिया iron plus O two will give you F E two O three, और मान लीजिए हम लोगों ने कुछ और भी ले लिया, मान लीजिए aluminium plus O two will give you A L two O three. Clear? अब नेक्स्ट स्टेप क्या बचा हुआ, बैलेंसिंग। अब देखो कैसे बैलेंस करना है, वो भी बहुत सिंपल है। ऑलरेडी देखो जिंक यहां पर बैलेंस फॉर्म में है, इसमें सब में देखो आप मेटल आपका जहां जहां बैलेंस नहीं वहां बैलेंस हम लोग कर सकते हैं। तो जिंक अगर हम लोग अगर हम लोग देखें, मान लीजिए इसको हम लोग यूज कर रहे हैं बैलेंसिंग टेक्निक देख रहे हो, तो यहां पर वन है तो हमने यहां भी वन रखा हुआ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। प्रोडक्ट साइड में ऑक्सीजन क्या है, यहां पर वन है, यहां पर हमारे पास टू है, तो हम लोग क्या करेंगे, या तो इसको वन बाई टू कर दो तो वन बाई टू बैलेंस है, पक्का है, कोई दिक्कत नहीं होगा, सही है। बट आपको अगर स्कूल में ऐसा नहीं सिखाया गया, नंबर कट सकता है, तो क्या करेंगे हम लोग, हम लोग क्या करेंगे, सभी को हम लोग टू से मल्टीप्लाई कर दें, यहां जो डिनोमिनेटर है, तो क्या हो जाएगा, टू जिंक, ये टू हो जाएगा और यहां पर आकर टू हो जाएगा, तो two Z N plus two by two कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो मैं इसको हटा दे रहा हूं, it is one, you will get two Z N O. ऐसे हम लोग फटाफट सबको बैलेंस कर सकते हैं। देखो ये अगेन आपका देखो ऑक्सीजन वन है, यहाँ पे टू है, लेड बैलेंस है, तो आप लिखो टू, यहां भी आपको छोड़ दो, ये आपका टू हो गया। मैग्नीशियम बैलेंस है ऑक्सीजन, यहाँ करेंगे वन बाई टू, है ना, मैग्नीशियम बैलेंस है ऑक्सीजन यहाँ पे एक है, यहाँ पे दो है, तो वन बाई टू करेंगे, तो हम लोग पहले क्या कर लें, मल्टीप्लाई कर दो टू, यहाँ पे टू, बैलेंस हो गया।
अब यहाँ पे देखो आयरन बैलेंस नहीं है, तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग अगर मान लो पहले चलो ऑक्सीजन ही बैलेंस कर लेते हैं। बार बार यही हो रहा है, यहाँ पे तीन है, यहाँ पे दो है, तो क्या करो इसको हम लोग क्या करते हैं, टू से करते हैं यहाँ पर, थ्री से करते हैं यहाँ पे, बैलेंस हो गया। इसका कोएफिशिएंट यहाँ पर, इसका कोएफिशिएंट यहाँ पे, ओके। अब ऑक्सीजन बैलेंस हो गया, आयरन कितना है फोर, टू, ये टू और ये टू टाइम्स फोर, तो यहाँ फोर कर लिया, ठीक है ना। यहाँ पे भी कर लिया आपका, ये टू किया तो सिक्स हो गया ऑक्सीजन, तो यहाँ पे कर दिया थ्री, सिक्स हो गया। एल्यूमिनियम यहाँ पे हो गया फोर, तो यहाँ भी आपने कर दिया फोर, बैलेंस, टन टन टन। अगर आप लोग लास्ट, अगर आप लोग देखें सोडियम का भी देख लेते हैं, सोडियम प्लस ओ टू, हम लोग ये मानते हैं कि ये ऑक्साइड ही बनाता है, तो ये बनेगा ये इस तरह से। अगेन देखो ऑक्सीजन यहाँ पे एक है, यहाँ पे दो है, तो हम लोग क्या करते हैं पहले ऑक्सीजन ही बैलेंस कर लेते हैं उठा के। ऑक्सीजन यहाँ पे टू टाइम्स करोगे तो बैलेंस हो जाएगा। अब ये बचा फोर, तो यहाँ पे फोर टाइम्स कर लिया, आपका ऑक्सीजन यहाँ पे two balance, sodium four balance. Clear, समझ में आ रहा है ना? Okay okay, now it's time for knowing some more information about oxides. Okay, तो टाइप ऑफ ऑक्साइड बड़ा इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा अलग जाएगा NCERT से, थोड़ा सा आगे जाएगा, बट कॉन्सेप्चुअली ये काफी आपको नॉलेज प्रोवाइड करने वाला है, ज्यादा अच्छा आपको लगेगा, आप फिर समझ सकते हो कि NCERT इसमें आपको क्या सिखाना चाह रहा है। तो नॉर्मली कोई भी ऑक्साइड्स की हम लोग बात करते हैं तो ऑक्साइड्स को हम लोग इन चार कैटेगरीज में बांटते हैं। कौन कौन सा? First is the acidic oxide, basic oxide, neutral oxides and amphoteric oxide. Now this is very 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 important for our examination. एक एक करके इसको फटाफट हम लोग देख लेते हैं ये सब हैं क्या चीज। Okay okay, so acidic oxides क्या होते हैं बच्चा लोग? एसिडिक ऑक्साइड्स क्या होते हैं? एसिडिक ऑक्साइड्स आर बेसिकली वो ऑक्साइड जो एसिड की तरह बिहेव करते हैं। अरे एसिड किस तरह होता है? एसिड बेस रिएक्ट करके क्या बनाता है? Salt and water. उसी प्रकार से acidic oxides are those oxides are those oxides which reacts with which reacts with bases with bases to form to form what? Salt and water. Okay, they are basically आपका क्या होंगे? नॉन मेटालिक ऑक्साइड्स होते हैं। जनरली ये नॉन मेटालिक ऑक्साइड्स ही होते हैं। Example can be CO2, then SO2, SO3. It can be metallic oxides also, rare है, कम है पर हैं। Example, they can be CrO3, Mn2O7, ऐसे आपके कई सारे हो जाएंगे। ओके, अगर हम लोग को देखना हो इसके रिएक्शन, एक एग्जांपल देख लेते हैं। सबसे कॉमन है CO2, CO2 plus NaOH। अगर आपने बेस ले लिया, it will form what? Na2CO3 plus H2O। इसको क्या करना है, सिंपली आपको 2 टाइम्स कर देना है। Clear, understood? Okay, so basic oxides, basic oxides कौन बनाता है? देखिए जनरली आप देखिएगा कि metallic oxides are basic in nature. Okay, so metallic oxides are basically, basically basic in nature. Examples can be, आप देखोगे Na2O, ये भी आपका बहुत स्ट्रांगली बेसिक है, पोटेशियम, जिंक भी बेसिक है टू सम एक्सटेंट, या इट इज बेसिक। देन आपका magnesium oxide, calcium oxide, so many oxides are there which can be treated as a basic oxide. तो बेसिकली क्या बोलेंगे, बेसिक ऑक्साइड्स, ऐसे तो क्या वो डेफिनेशन क्या होगा, are the oxides which react with an acid to give salt and water. Definition में कोई दिक्कत नहीं है, they are the oxide, these are these react with, react with acids to form, acids to form salt and water. Clear? And water. Example हमने अभी देखा है यहाँ पर Na2O हो गया, मान लीजिए आप कहीं ले लिया, प्लस आपने मान लीजिए कोई और ले लिया है, HCl ले लिया as an acid, it is going to form what? NaCl plus water. Confuse मत होइएगा, हम लोग हमेशा प्रोडक्ट पहले लिखेंगे फिर हम लोग उसको बैलेंसिंग की बात करेंगे। ना यहाँ पर देखिए, यहाँ पे 2 है, HCl एक है, ये तो ऐसा होगा नहीं। यहाँ पे Na आपका कितना है, Na आपका ओनली 1 है, यहाँ पे 2 है। Let us try to balance it. हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर, हम लोग कर लेते हैं 2 टाइम्स NaCl, तो सोडियम बैलेंस हो गया। अब हमें दिख रहा है 2Cl है तो 2 टाइम्स इसको भी कर दें। सो आपका Cl यहाँ पर 2 था, वो बैलेंस हो गया। Now what about oxygen, H2O में एक ऑक्सीजन इधर की ओर है और that is on the right side, left side पे भी एक ही है। So the reaction is completely balance. Very easy, I hope you have understood very well. Okay, next let us go for neutral oxides.
Okay, so neutral oxides क्या होते हैं? न्यूट्रल ऑक्साइड्स वो ऑक्साइड हैं जो ना एसिड की तरफ बिहेव कर रहे हैं ना बेस की तरफ। तो हम लोग क्या बोलेंगे, neutral oxides neither behave as an acid nor as a base. So neutral oxide do not act as acid और बेस। सो ये ना एसिड से रिएक्ट करके सॉल्ट एंड वाटर बनाएंगे ना बेस से रिएक्ट करके सॉल्ट एंड वाटर बनाएंगे। Examples are basically important are they three very important neutral oxides are NO, nitric oxide, N2O, dinitrogen oxide and carbon monoxide CO. इसको याद रखिएगा, बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। Now we say कि water also neutral. Water is neutral if we say that ये आपका बेस्ड ऑन पीएच होता है, बेस्ड ऑन पीएच। बट इसको अगर हम लोग ऐसे रिएक्शन वाइज देखें तो इसको हम लोग एम्फोटेरिक मेटल, एम्फोटेरिक ऑक्साइड में, अ, काउंट करते हैं। ठीक है, मेटल तो नहीं, ये नॉन मेटल है, नॉन मेटलिक ऑक्साइड है, बट ये एम्फोटेरिक नेचर शो करता है। Okay, we will see in our next section. Okay, now very important amphoteric oxides क्या होते हैं? So amphoteric oxides are those oxides which can act as an acid when it reacts with a base, as well as a base when it reacts with an acid. एक साथ दोनों नहीं हो सकते, देखिए। So amphoteric oxide can act as an acid when it reacts with a base, when it reacts with a base, okay, with a base के साथ ये आपका एसिड की तरह बिहेव करेगा। इसका मतलब ये सॉल्ट एंड वाटर दे रहा होगा, as well as base, as well as base when it reacts with, when it reacts with what? When it reacts with an acid, with an acid. Okay, example बहुत important है, zinc oxide, aluminium oxide, uh, it can be lead oxide, it can be tin oxide also. पर हमारे कोर्स में इंपॉर्टेंट उतना नहीं है। टिन भी लिख सकते हो, S N O, S N O two लिख सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ओके, सो कैसे रिएक्शन होगा, क्या होगा, फटाफट हम लोग उसको एक बार देख लेते हैं। जैसे मान लीजिए आग पर रिएक्शंस की बात करते हैं तो जिंक ऑक्साइड एक ले लेते हैं, प्लस एच सी एल ये आपको सॉल्ट एंड वाटर देना चाहिए, Z N C L two plus H two O, ये हो गया। दूसरा क्या हो सकता है, zinc oxide plus N A O H, ये बेस रिएक्ट कर रहा है, ये बनेगा N A two Z N O two plus water. Now balancing हम लोग कर लेंगे, घबराइएगा मत। इंपॉर्टेंट है, क्या आप ये देख पा रहे हैं कि जब ये यही oxide when it reacts with an acid it is giving you salt and water, और वही oxide zinc oxide when it reacts with a base अलग रिएक्शन में it gives you another complex salt. ठीक है, N two Z N O two is a complex salt plus water. Very important aspect मैं फिर से बोल रहा हूं, एम्फोटेरिक का मतलब ये नहीं है कि सेम कंपाउंड उसी रिएक्शन में एसिड और बेस की तरह बिहेव करे, नहीं, वो अलग-अलग रिएक्शन की बात कर रहा है। अगर वो एसिड से रिएक्ट कर रहा है तो वो बेस की तरह बिहेव करेगा, अगर वो बेस की तरह रिएक्ट कर रहा है, मतलब बेस से रिएक्ट कर रहा है तो वो एसिड की तरह बिहेव करेगा। क्लियर? ये डाउट आपको नहीं होना चाहिए। और चार आपको ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और भी है हमारे पास example, C R two O three भी एग्जाम्पल है, बट हम लोग उसको बाद में देखेंगे। Clear? Okay, now it's time for most important questions. ये है हमारे हैं बाबा जी, बाबा जी बबू बजाएंगे और आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिखाएंगे। हर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है बोर्ड के लिए भी और आगे कोई भी एग्जामिनेशन होगा उसके लिए भी, इसलिए ध्यान से देखिएगा और इसको जरूर से अपनी कॉपी में अच्छे से कर लीजिएगा। ओके ओके, तो बाबा जी ने पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या बताया है, एम्फोटेरिक ऑक्साइड के रिएक्शंस को। ना ऑलरेडी एक हम लोगों ने करके रखा हुआ है, फिर से हम लोग एक बार देख लेते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट था क्या, हमें जिंक के ऊपर बात हुई, zinc plus zinc oxide plus H C L will give you what, zinc chloride plus H two O, और आपने इसको बहुत आराम से बैलेंस कर लिया था टू टाइम्स करके। उसी प्रकार से जिंक ऑक्साइड प्लस अगर आपने एन ए ओ एच किया हुआ है तो आपका बनेगा N A two Z N O two sodium zincate plus water. Okay, पहले हम लोग कर चुके हैं। Now let us talk about, इसको हमने टू टाइम्स कर लिया था, और सॉरी इसको हमने टू टाइम्स कर लिया था and the thing was balance. इसको मैं हटा देता हूं। ओके, नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो हम लोग को बात करना है किसके बारे में, हम लोग को बात करना है एल्यूमिनियम के बारे में। ठीक है, एल्यूमिनियम के बारे में भी इसी तरह का रिएक्शन होगा, A L two O three plus H C L, क्या होगा बेटा, A L C L three aluminium है। तो देखो एक बड़ा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट मैं आपको बताता हूं, ये रिएक्शन हम पहले लिख लेते हैं। एल्यूमिनियम क्लोराइड हो गया प्लस वाटर, उसी प्रकार से aluminium A L two O three oxide plus N A O H अगर हम लोग करें तो क्या बनेगा, N A N A L O two, N A L O two, ठीक है, प्लस आपको मिला वाटर। तो हमें यहाँ पे टू टाइम्स कर देना है, तो टू टाइम्स यहाँ पे एल्यूमिनियम बैलेंस हो जाएगा और टू टाइम्स को किया तो सोडियम बैलेंस हो जाएगा। ऑक्सीजन अपने आप बैलेंस होना चाहिए, हाँ बैलेंस भी है बिकॉज यहाँ पे तीन दो पाँच और यहाँ पे चार एक पाँच ऑक्सीजन हो जा रहा है। क्लियर? तो ये हो गया बैलेंसिंग पार्ट। ऊपर वाले बैलेंसिंग करना हो तो देखो यहाँ पर तीन सी एल दिख रहा है, यहाँ पे दो एल्यूमिनियम, तो टू टाइम्स कर दो उसको, एल्यूमिनियम बैलेंस हो गया। सिक्स सी एल तो सिक्स को कर दिया और थ्री आपने इसको कर दिया, तो ये बैलेंस हो जाएगा। ठीक है, कोई आपसे बोले लेड के बारे में, तो लेड में क्या होगा बच्चा लोग, तो उसी प्रकार से लेड अगर आपका आ गया प्लस एच सी एल, तो आपको दिखेगा क्या बन रहा होगा, P B C L two plus H two O, just like आपका फर्स्ट रिएक्शन जैसा होगा, तो इसको टू टाइम्स कर लोगे बैलेंस हो जाएगा। दूसरा रिएक्शन है lead oxide plus N A O H का, तो ये बनता है N A two P B O two, N A two P B O two plus H two O. ठीक है, अब ये जो आपका बन गया, ये आपका रिएक्शन, आप बस इसको बैलेंस कर लो। जो कैसे बैलेंस होगा, जस्ट लाइक आप देखो यहाँ पर जिंक जैसा ही रिएक्शन हो रहा है, टू टाइम्स को भी कर दिया and your reaction will be balanced. Okay, so ये इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट आपको समझ में आना चाहिए। रिएक्शंस का नेचर भी देखोगे तो ऑलमोस्ट आपको दिख रहा होगा चीजें थोड़ी सी आपको, अ, जैसे आप देखोगे कि यार, अ, जिंक के जैसा ही आपका लेड रिएक्शन कर रहा है, बैलेंसिंग भी इजी है, आप फटाक से उसको कर सकते हो। कोई दिक्कत, कोई डाउट? ओके, हम्म, तो अभी तक आप लोगों ने जो रिएक्शन देखा उसमें क्या खास बातें थी। देखो सबसे पहला चीज हमें ध्यान रखने वाली बात है कि यहाँ पर हमें सॉल्ट मिल रहा था, ठीक है ना। दोनों ही केस में आप एसिड हो या बेस हो पे सॉल्ट मिल रहा था। हम लोगों ने देखा कि अगर एसिड से रिएक्ट कर रहा था तो नॉर्मल एक नॉर्मल सॉल्ट हमको दिख रहा था, सिंपल सॉल्ट दिख रहा था, नॉर्मल सॉल्ट या सिंपल सॉल्ट दिख रहा था, है ना, सिंपल सॉल्ट दिख रहा था। और अगर हमें, आ, अगर हमारा केस जब दिख रहा था when metal oxides were reacting with a base, तो हमारा एक कॉम्प्लेक्स सॉल्ट दिख रहा था, कॉम्प्लेक्स सॉल्ट दिख रहा था। सॉल्ट जो आपने शायद नहीं देखा होगा, example N A two P B O two complex है। अ, आपका जैसे मान लीजिए N A two Z N O two हो गया, ये, ये भी कॉम्प्लेक्स है। Then N A A L O two is also a complex. इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे, बाद में पढ़ेंगे क्या होता है कॉम्प्लेक्स, ये क्लास ट्वेल्थ में आपको आएगा, लेकिन ये समझ लीजिएगा कि एक तरह का ये भी एक सॉल्ट है, कुछ कॉम्प्लेक्स नेचर देता होगा। कॉम्प्लेक्स मतलब which is, which is not the property of a simple salt.
ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम लोग बात करें, अगर मैं NaCl को पानी में डालता हूं तो पानी में ये टूट जाता है Na plus plus Cl minus में, ठीक है ना, आयंस बन जाता है। तो मुझे सोडियम भी मिलता है और Cl minus भी मिलता है। पर वही अगर मैं, अगर मैं यूज करूं Na2ZnO2 को और पानी में डाल दूं तो आपको Na plus तो मिलता है, पर जिंक एज सच फ्री नहीं मिलता, जिंक आपको नहीं मिलता, जिंक आपको नहीं मिलता, आपको एक कॉम्प्लेक्स सॉल्ट, कुछ अलग, कुछ जो आपने एक्सपेक्ट नहीं किया उससे अलग मिल रहा होगा। और जो मिलता है वो मैं अभी लिख तो दे रहा हूं, आप बस इसको ध्यान रखिएगा, ये कुछ इस प्रकार से सॉल्ट मिलता है, ठीक है। यहाँ पे Z N O H whole four two minus मिलता है। तो ये बड़ा ही अजीब हो गया, इसलिए कॉम्प्लेक्स नाम दिया गया। इसलिए कॉम्प्लेक्स सॉल्ट के बारे में हम लोग अलग से पढ़ते हैं, एक पूरा चैप्टर है क्लास ट्वेल्थ में, ठीक है। अभी फिलहाल के लिए हमें ये समझना है, ये तीन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। सबसे इंपॉर्टेंट तो आपका ये दोनों है, नंबर वन, नंबर टू जिंक और एल्यूमिनियम के साथ में। और अगर हम लोग सॉल्ट की बात करें तो इस सॉल्ट वाले में क्या खास बात है, सॉल्ट में हमेशा याद रखिएगा आपका दो पार्ट होता है, एक होता है कैटायन और एक होता है anion. Okay, now anion comes from the acid, from acid से आता है, एसिड का एनायन है, ठीक है, एनायन ऑफ एसिड। कैटायन होता है cation of base, of base. So acid और बेस से आ रहा है। एग्जाम्पल, अगर मैंने जिंक क्लोराइड बनाया, कैसे बनाया सोचा था, जिंक ऑक्साइड प्लस मैंने क्या किया था, HCl किया था। तो देखो HCl का Cl इसका एनायन बनेगा और जिंक का Zn2 plus इसका कैटायन बनेगा, इससे सॉल्ट बना। नाउ ये वैलेंसी 2 है, ये 1 है, इसलिए आपने क्रिस क्रॉस मल्टीप्लाई किया and you get what, zinc chloride plus water तो आपका है ही है। I hope you have got the basic mechanism, कैसे हो रहा है ये, ठीक है ना। सॉल्ट को समझिएगा तो चीजें बहुत आसान हो जाती हैं। ओके ओके, तो बाबा जी ने नया भोपू बजाया है और अब आपके पास सामने आया है एक नया क्वेश्चन। कौन सा? वाई सोडियम और potassium metals are stored under kerosene oil. हाँ देखिए, सोडियम और पोटेशियम बहुत रिएक्टिव होते हैं, they are very reactive, very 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 reactive. Okay, और रिएक्टिव होते हैं तो they react with air, they react with moisture, और वो मॉइस्चर के साथ अगर रिएक्ट कर रहे होंगे तो मॉइस्चर फ्रॉम एयर ही ले लो, तो क्या हो जाएगा, they catches fire. Okay, they catches fire.
कैसे आया होगा? आप ऐसे सोच सकते हो कि देखिए अगर सोडियम पोटेशियम रिएक्ट करता है पानी से तो आपको मिलता है हाइड्रोजन गैस। एक्सोथर्मिक रिएक्शन भी, एक फ्यूल भी निकल रहा है, हीट भी निकल रहा है, तो कैच फायर कैचिंग में भी one of the probable case, ठीक है ना। तो आपको समझ आना चाहिए when it reacts with moisture it catches fire. तो कभी भी सोडियम और पोटेशियम जो इतने हाईली रिएक्टिव है, आपको उसको ओपन एयर में तो नहीं रख सकते, आप उसको ऐसी जगह रखोगे जहां पर ये रिएक्शन इस तरह से ना हो। That is why since they are very reactive, therefore they are kept under kerosene oil. अब बोलोगे सर केरोसिन ऑयल भी तो आपका एक फ्यूल ही है। हाँ, केरोसिन ऑयल आपका फ्यूल है, पर देखिए हर फ्यूल को जलने के लिए एक मिनिमम टेम्परेचर की रिक्वायरमेंट होती है, which is called as ignition temperature. Ignition temperature वो टेम्परेचर होता है जब कोई भी फ्यूल जलता है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप वुड को जला रहे हो, वुड इज आल्सो फ्यूल, और आप केरोसिन को जला रहे हो, पेट्रोल को जला रहे हो, तो सब में आपको एनर्जी अलग-अलग देना पड़ेगा, ठीक है ना। तुरंत नहीं जलता, कुछ तुरंत ब्लास्ट कर जाएगा, कुछ धीरे जलेगा, वुड बहुत धीरे जलता है, उसका इग्निशन टेम्परेचर कंपेरेटिवली ज्यादा हो जाएगा, ये है बेसिकली तो, ठीक है। तो अगर हमने अगर सोडियम को केरोसिन ऑयल में डाल दिया है, मतलब केरोसिन ऑयल लिया और यहाँ पे हमने सोडियम को डाल दिया, ये भर दिया, ठीक है, और इसको क्लोज कंटेनर रख दिया, तो क्या हुआ, केरोसिन ऑयल जो होता है पहले क्या ये रिएक्ट करेगा? आंसर इज नो, तो कोई रिएक्शन नहीं हो रहा, पहला चीज। तो सोडियम आपका केरोसिन से रिएक्ट नहीं करा तो रिएक्शन नहीं हो रहा, तो कोई हीट नहीं निकला। क्या हाइड्रोजन निकला? नहीं, जब रिएक्शन नहीं है कुछ भी नहीं हो रहा, तो वो वहां पे पड़ा हुआ है। Unless and until you provide some sort of energy, heat, अगर हीट कर दो या फिर आप कुछ ऐसा कुछ कर दो जिससे वो, आ, उसमें कुछ रिएक्शन स्टार्ट हो जाए, या आप गलती से इसको एक्सपोज कर दिया, तभी वो फायर कैच करेगा। और उस समय केरोसिन ऑयल के सामने अगर वो कैच कर रहा होगा फायर, तो वो फायर फैल जाएगा। बट ये केस हम लोग आने ही नहीं देंगे, हम लोग पहले से लिड बंद करके रखे हुए हैं। तो जब हम लोग प्रोटेक्ट कर रहे हैं, हम लोग प्रिजर्व कर रहे हैं, स्टोर कर रहे हैं, तो हम लोग सावधानी बरतते ही बरतते हैं। तो केरोसिन ऑयल के, आ, फायर कैच करेगा? आंसर इज नो। क्यों नहीं करेगा? बिकॉज पहले तो सोडियम से रिएक्ट नहीं करेगा, रिएक्ट नहीं करेगा तो हीट नहीं निकलेगा, हीट नहीं निकलेगा तो इग्निशन टेम्परेचर पहुंचने की बात ही नहीं हो रही है। दूसरा चीज ये है कि हम लोगों ने ऐसा एनवायरनमेंट बना के रखा हुआ है कि वहां पे एयर भी नहीं पहुंच पा रहा, क्योंकि केरोसिन ऑयल एयर या बोलिएगा मतलब इसमें अगर हम बात करें रिएक्शन को रोकेगा, ठीक है। तो आपका ये चीज जो है भले इनफ्लेमेबल है बट ये प्रिजर्व्ड रहेगा। क्लियर है? सो अगर कोई क्वेश्चन है why sodium potassium metals are stored under kerosene oil, because, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? Because, because these metals are very reactive, these metals are very reactive, are very reactive and catches fire when exposed to air. Fire when exposed to air. Okay, hence they are stored under kerosene. Hence they are stored, they are stored under kerosene oil. Kerosene oil. Clear? Very clear? ये important question है, very very important question. Okay, तो बाबा जी ने ऑलरेडी प्रोक्लेम करके रखा है, हम भी मान लेते हैं। ओके ओके, सो नेक्स्ट बाबा जी ने एक दो और क्वेश्चन दिया हुआ है, पोस्ट किया हुआ है। Name two metals which do not react with air. Okay, तो अगर कोई एयर से रिएक्ट नहीं कर रहा है तो प्योर फॉर्म में पाया जाएगा। ऐसे मेटल्स कौन कौन से होते हैं? ऐसे मेटल्स आपके जो लेस लीस्ट रिएक्टिव होंगे, है ना। इनमें से दो आपका हो जाएगा सिल्वर हो जाएगा, गोल्ड हो जाएगा, प्लैटिनम हो जाएगा, आ, कॉपर बोल सकते हैं, पर कॉपर रिएक्ट कर सकता है इन प्रेजेंस ऑफ मॉइस्चर, उस पर ग्रीन मतलब कुछ ना कुछ आपका, आ, कोटिंग आ सकता है, पर फिर भी हम लोग इन दोनों को यूज करेंगे। इन तीनों को आप अगर आप लिखते हो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो ये हीट भी करोगे तो भी रिएक्ट नहीं करेंगे। सेकेंड है, what do you observe when copper is heated in air. हाँ, कॉपर देखिए क्वेश्चन में आ ही गया है। तो कॉपर अगर आप हीट करोगे तो क्या बनेगा, आपका जो सॉलिड सरफेस पे आप हीट कर रहे हो तो copper will convert into what, copper oxide. So C U plus O two क्या बन जाएगा, copper oxide, C U O, copper oxide. अब कॉपर ऑक्साइड जो होता है वो ब्लैक कलर होता है, तो बेसिकली क्या होगा, एक कोटिंग से चढ़ता चला जाएगा कॉपर के ऊपर पे, तो आपका ब्लैक एंड हो जाएगा वो सरफेस। समझ में आ रहा है? तो रिएक्शन उसका अगर हो रहा होगा तो वो ब्लैक कलर बनता चला जा रहा होगा। ये आपका कॉपर का अपना अलग ब्राउन कलर होता है, है ना, और वो ब्लैक कलर में कन्वर्ट हो जाएगा। क्लियर? कॉपर टू ऑक्साइड बन जाएगा। ओके ओके, तो बाबा जी ने नया क्वेश्चन पोज किया है, how does the metal surface appear after burning. भाई लोग बर्निंग के बाद कौन सा कौन अच्छा दिखता है, ये भी अच्छा नहीं दिखेगा, है ना, बट कैसे लिखेंगे? देखो बहुत सिंपल सा चीज है। मेटल सरफेस की एक बहुत खूबी होती है, बहुत इंपॉर्टेंट खूबी होती है, प्रॉपर्टी होती है, वो है लस्ट्रस प्रॉपर्टी, चमकता है, जबरदस्त चमकता है, isn't it? तो लस्ट्रस प्रॉपर्टी क्या बचेगी? नहीं बचेगी। सो द मेटल, मेटल की जो प्रॉपर्टी है, metallic lustrous property, that is gone, number one thing. So the metal will, will not show now, lustrous property is gone, lustrous property is gone. Second thing is there will be oxidized layer, oxidized layer or coating that is going to form over the surface, है ना। ये क्या होगा, फॉर एग्जांपल अगर आपने मान लीजिए अगर, अ, एक पीस लिया, सपोज हम लोगों ने ले लिया मान लीजिए एल्यूमिनियम का एक बड़ा सा टुकड़ा ले लिया और उसको हम लोग जला रहे हैं। अगर रिएक्शन कंप्लीट नहीं होता बच्चा तो उसके चारों तरफ जो रिएक्शन, अ, जो आपका है एल्यूमिनियम वो पूरा पूरा जलना स्टार्ट होगा। अब ये क्योंकि अंदर तक नहीं पहुंच पाएगा, मान लो कंप्लीट रिएक्शन नहीं हुआ, तो अंदर की ओर क्या रहेगा, एल्यूमिनियम रहेगा, और बाहर की ओर ये ऑक्सीडाइज लेयर बन गया A L two O three का। A L two O three ionic compound है, उसमें तो लस्टर्स होगा नहीं, तो वो आपका अपीयरेंस वाइज काफी चेंज कर देगा, ठीक है। दोनों ही व्हाइट है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, पर अगर कॉपर के देखोगे तो हो सकता है कॉपर वाले में क्या होगा, कॉपर वाले में आपको ब्लैक सरफेस दिखने लगेगा, ठीक है। कॉपर का अपना कलर क्या होता है, कॉपर का होता है ब्राउन, तो ब्राउन के ऊपर एक ब्लैक कोटिंग होने लगेगा अगर रिएक्शन कंप्लीट नहीं हुआ। कंप्लीट हो गया तो पूरा पूरा चीज आपका ब्लैक हो जाएगा, ठीक है। इसीलिए हम लोग पाउडर फॉर्म में जलाएंगे तो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो जाएगा। पर अगर हमने मान लो कॉपर का एक ब्लॉक ले लिया, ठीक है, ब्लॉक ले लिया, सपोज हमने यहाँ पे कॉपर का ब्लॉक ले लिया, ठीक है, पर पूरा रिएक्ट ही नहीं कर पाए। जब पूरा रिएक्ट नहीं कर पाओगे तो क्या होगा, आपका क्या होगा, यहां तक आपका क्या होगा, हर तरफ से बाहर पूरा काला काला हो जाएगा और अंदर आपका जो कॉपर का जो आपका शेड है, मान लीजिए मैंने इसको अच्छे से किया हुआ, वो आपका वैसे वैसे रहेगा। तो ये आपका कॉपर है और ऊपर से जो कि एटमॉस्फेरिक प्रेजेंस में आके जलाया है इसको, वो हो जाएगा कॉपर ऑक्साइड, जो कि ब्लैक कलर हो जाएगा। Clear? Which metals burn easily? बच्चा लोग बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, जो ज्यादा रिएक्टिव है वो जल्दी बर्न करेगा। सो, अगर हमें क्वेश्चन पूछा जाए किससे कंपेयर कर रहे हो, sodium, suppose magnesium, aluminium, zinc, Fe, copper. अगर इन सब के केस में बात किया जाए तो हम लोग आगे पढ़ेंगे रिएक्टिविटी सीरीज में। रिएक्टिव सीरीज में यही ऑर्डर होता है, डिक्रीजिंग रिएक्टिविटी का, ठीक है। डिक्रीजिंग रिएक्टिविटी का ऑर्डर यही होगा, आगे हम लोग फिर से पढ़ेंगे, लेकिन अभी भी आप लिख लीजिए। तो यहां पर क्या होगा, सबसे least reactive among this is copper, तो सबसे लेट ये रिएक्ट करेगा, सबसे ज्यादा रिएक्टिव से ये करने वाला है, तो sodium is our answer if question involves these elements. Okay okay, तो बाबा जी ने अब नया क्वेश्चन पोज किया है एनोडाइजिंग के ऊपर। Very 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 important question, very important question. Question है एनोडाइजिंग के ऊपर। क्या मतलब है इसका? देखो एनोडाइजिंग, अब वर्ड एनोड से आ रहा है, हम लोग देखेंगे इसके ऊपर क्या है, डेफिनेशन क्या है। So anodizing is a process, it's a process of, of forming, of forming thick oxide layer. It's a thick oxide, word important है, thick oxide layer, layer on aluminium. Okay, अब क्वेश्चन होता है why do we require this? To make it, to make it more corrosion resistant, more corrosion resistant. बात समझ में आ रहा है? इसकी रेजिस्टेंस के पावर को बढ़ाना है। नॉट ओनली कोरोजन, एक्चुअली क्या होता है, ऑक्साइड लेयर जो बनता है वो काफी केमिकल से आपको बचाता है, यानी एल्यूमिनियम को, आपको मतलब एल्यूमिनियम को बचाता है, बिकॉज केमिकली वो काफी इनर्ट है, रिएक्शन वो नहीं करना चाहता। बात समझ में आ रहा है? So it is more corrosion resistant हो जाता है अगर मैंने लेयर को थिक कर दिया। प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम क्या हमारे पास ये था कि थिक लेयर कैसे बनाएंगे। नहीं, नॉर्मली अगर हम लोग बात करें, नॉर्मली अगर हम लोग बात करें तो नॉर्मल थिन लेयर तो होता ही होता है। थिन लेयर यानी एल टू ओ थ्री का is always there, is present as corrosion product. ठीक है, ये हमेशा ही होता है, आप मुश्किल से अब उसको हटाओगे फट से बन जाएगा corrosion product. But I want even more. How to do it? So what is the method? Method is electrolysis. Electrolysis. अब यहां पर हम लोग करते क्या हैं, यहां पे हम लोग एनोडाइजिंग है तो एनोड को हम लोग एल्यूमिनियम बनाते हैं, जिस एल्यूमिनियम बनाएंगे जिसको हमें एनोडाइज करना है। ठीक है, आपका इलेक्ट्रोलाइट आपका हो जाएगा dilute H two S O four. ठीक है, कैथोड आप कोई भी ले लो, आप कोई भी ले लो, मतलब आप ले लो ग्राफाइट का ले लो, कुछ भी ले लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, हमें इनसे मतलब है। Now what is going to happen actually, होगा ये कि जब आप इलेक्ट्रोलिसिस करते हो तो क्या होगा, एनोड पर H two S O four dilute लिया हुआ है, यानी सिंपली क्या है, पानी का ही रिएक्शन हो रहा है। ना पानी क्या करता है, पानी इलेक्ट्रोलाइज करोगे तो H two plus O two देता है, एंड ओ टू कहां देता है, एनोड पर। Okay, so electrolysis of water, water क्यों बोल रहा हूं, because dilute H two S O four में एच टू एस ओ फोर कोई काम नहीं, सिर्फ वो एसिडिफाई कर रहा है ताकि ज्यादा आयंस आ सके, ताकि रिएक्शन आगे बढ़ सके, क्योंकि pure water is not a very good conductor of electricity, है ना। तो पानी को अगर मेरे को आयंस डालना होगा तभी ना कंडक्शन होगा, इसीलिए हम लोग कुछ बूंदे, कुछ बूंदे ही एच टू एस ओ फोर का डाल देते हैं। अब इसमें होगा क्या बच्चा लोग कि यहाँ पे ओ टू आने वाला है, and this O two will react with anode, aluminium से रिएक्ट करा के थिक लेयर को इंश्योर कर देता है, थिक लेयर इंश्योर कर देता है।
क्लियर है? तो आपने क्या किया, पानी को इलेक्ट्रोलाइज किया, कैथोड पे निकलेगा हाइड्रोजन, उसको छोड़ दो, फर्क नहीं पड़ता। एनोड पे निकला ऑक्सीजन, उस ऑक्सीजन को आप रिएक्ट करेगा, ऑटोमेटिकली रिएक्ट करेगा, बिकॉज एल्यूमिनियम को हमेशा चाहत होती है ऑक्सीजन की, तो वो रिएक्ट करना चाहेगा, फटाक से क्या करेगा आपका एल्यूमिनियम से रिएक्ट करके ए एल टू ओ थ्री बनाना शुरू कर देगा और थिकर एंड थिकर लेयर आपका बन जाएगा। क्लियर? ओके।